आईपियल के माच्चेस के दौरान चैन नई सूपर किंग्स के खिलाडियों की पत्निया टीम के तेज गेंदबास दीपक चाहर से अपने पत्यों की बुराई करती हैं। ये बात खुद दीपक चाहर ने कॉमेडियन कपिल शर्मा को उनके शो दे कपिल शर्मा सीजन टू पर कही थी। शो के दौरान बातचीत में दीपक ने ये भी बताया के टीम के ज्यादातर खिलाडियों की शादी हो चुकी है। और उन्हें मजबूरी में अकेले ही समय काटना पड़ता है। आईपेल के दौरान मैच ना होने की सूरत में शादी शुदा खिलाडी अकसर अपने परिवार के साथ समय बिताते थे। ऐसे में दीपक को कमपनी नहीं मिल पाती थी। कपिल ने शो में बताया दीपक चन्ने इसे खेलते हैं, इनकी टीम का एक नियम है, सबी खिलाडी एक ही प्लोर पर ढहरते हैं, ये बड़ी अच्छी बात है। दीपक ये आपका प्यार है या कैप्टन को आप पर शक है। इस पर दीपक ने कहा ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ चन्ने के साथ है, ऐसा सभी टीमों के साथ है, सब को एक ही प्लोर पर रुपना है। यदि आपका कोई गैस चाता है तो आपको बताना पड़ेगा कि कौन है, किस के साथ आ रहा है, लेकिन हमारे यहां ऐसा नहीं है, क्योंकि हमारी टीम में सब सीनियर प्लेयर है, सब की शादी हो चुकी है, सब के बच्चे हैं।